Hello students, welcome to our channel. आज का टॉपिक काफ़ी महत्वपूर्ण है, आज का अपडेट प्लीज़ वीडियो को अंत तक देखिएगा। आज का अपडेट आप लोगों के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है और फर्स्ट टाइम विजिट किए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा। आपको बता दें Class 8, 9 और 11 का रिजल्ट के लिए आप लोग बेसब्री से इंतज़ार कर रहे हैं, लेकिन अभी तक रिजल्ट नहीं आया। तो लेकिन अगर आज का अपडेट देखेंगे तो आपको क्लियरली पता चल जाएगा, बहुत सारी जानकारी मिलेगी, इसलिए वीडियो को अंत तक देखते रहिए। क्या यहाँ पर आज का अपडेट है हम आज आपको बताने जा रहे हैं क्लियर तरीके से, ठीक है। चलिए अपडेट को क्लियरली तरीके से पढ़ते हैं। झारखंड अधिविद्य परिषद रांची, झारखंड एकेडमिक काउंसिल रांची, कक्षा 8, 9 एवं 11 की परीक्षा 2022 के आंतरिक मूल्यांकन मूल्यांकन के अंकों के साधारण के संबंधों में आवश्यक सूचना, काफ़ी महत्वपूर्ण सूचना है, चलिए पढ़ते हैं। कतिपय विद्यालय महाविद्यालय के प्रधान अध्यापक प्राचार्य के द्वारा इस आशय की सूचना दी गई है कि अपरि अपरिहार्य कारणवश परिषद द्वारा कक्षा 8 के लिए प्रकाशित विज्ञप्ति संख्या 35 2022, कक्षा 9 के लिए प्रकाशित विज्ञप्ति संख्या 36 2022, कक्षा 11 के लिए प्रकाशित विज्ञप्ति संख्या 37 2022 में निर्धारित तिथि तथा उनके विद्यालय महाविद्यालय के छात्र छात्राओं के आंतरिक मूल्यांकन का अंक ऑनलाइन ऑनलाइन साधारण नहीं किया जा सका। यहाँ पर जो आंतरिक मूल्यांकन अंक आंतरिक मूल्यांकन का अंक है ऑनलाइन वो आपका साधारण नहीं किया जा सका। विद्यालय महाविद्यालय से प्राप्त अनुरोध पर सम्यक विचार करने के उपरांत छात्र हित में एक अंतिम अक्सर अवसर प्रदान करने का निर्णय किया गया है, निर्णय लिया गया है। तद, तदना, तदनुसार उक्त सभी कक्षाओं का आंतरिक मूल्यांकन, जो आंतरिक मूल्यांकन के अंक है उनकी ऑनलाइन प्रविष्टि दिनांक 1/8/2022 से 4/8/2022 तक परिषद की वेबसाइट के माध्यम से किया जा सकता है। इसके उपरांत किसी भी आवेदन पर विचार नहीं किया जाएगा। तो ये महत्वपूर्ण अपडेट हम आपको क्लियर तरीके से यहाँ पर समझा दिए। सभी कक्षाओं का आंतरिक मूल्यांकन के अंकों का जो ऑनलाइन प्रविष्टि होगा वो दिनांक 1/8/2022 से 4/8/2022 तक परिषद के वेबसाइट के माध्यम से किया जाएगा, ठीक है। ये महत्वपूर्ण अपडेट आई होप आपको अच्छा लगे। आप देख सकते हैं क्लियर तरीके से। अगर कोई भी जानकारी लेना है या कोई भी आपको पूछना है तो आप एक बार कमेंट करना, अगर उस पर आप उसमें कमेंट कर सकते हैं। कमेंट का हम रिप्लाई ज़रूर देने की कोशिश करेंगे। और वीडियो को फटाफट लाइक भी करें और चैनल को सब्सक्राइब भी करें। समझ में नहीं आए तो बार बार आप खुद से रीड करके समझ सकते हैं, इसको क्लियर तरीके से अपडेट को देख सकते हैं, ठीक है। ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करें, ठीक है। Thanks for watching this video.